चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष। हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार से सलाह जरूर लें।
ॐ नमः शिवाय। आज 21 तारीख, दूसरा महीना और 2017, बहुत ही शुभ दिन है। और आज से दो तीन दिन बाद यानी कि 24 फरवरी को महाशिवरात्रि का पर्व है। कहा जाता है कि महाशिवरात्रि, होली, दिवाली या इत्यादि के त्योहारों पे अगर आप कोई प्रयोग या totka आजमाते हैं तो उनका असर दस गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अभी आपके पास एक बहुत सुनहरा मौका है, अगर आप अपने प्यार को हासिल करना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि जो आपके सखा या जो प्रिय हैं वो आपके पास आ जाएं, किसी भी कारण से दूर चले गए हों वो दोबारा से मिल जाएं, तो आपके पास बहुत ही सुनहरा मौका है। शिवरात्रि का जो पर्व है यानी कि 24 फरवरी का जो दिन है, जो रात होगी 24 फरवरी की, उसको शिवरात्रि है। और शिवरात्रि पे किए हुए प्रयोग पचानवे प्रतिशत बिल्कुल सफल हो जाते हैं, क्योंकि उस दिन इतनी पूजा पाठ चलती है हर जगह और बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी होती है हर किसी के माहौल में और हर किसी के आसपास भी एक पॉजिटिव ऑरा बना रहता है हर जगह। तो इसलिए आप ये प्रयोग आजमाएं। और मैं महाशिवरात्रि के पर्व के लिए आपको एक उपाय दे रहा हूँ, आप लिख लीजिएगा और इसको करिए और इससे आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, ऐसी मेरी मनोकामना है। करना कुछ भी नहीं है आपको। वैसे तो आपको कभी भी तंत्र मंत्र की सहायता की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि प्यार में इतनी शक्ति होती है कि ये तंत्र मंत्र सब उसके पीछे हो जाते हैं। लेकिन क्योंकि चरम सीमा आ गई है, कलयुग है और कलयुग में भी अंत का समय है, तो इसमें ऐसा होना लाजमी है। लोग ज़रा ज़रा सी बात पे एक दूसरे से बहस करते हैं, रिश्ते तोड़ देते हैं या ऐसी हरकतें करते हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं। मेरे पास संख्या नहीं है, इतने लोगों के फ़ोन आते हैं और वो कहते हैं कि हमारा ये दूर हो गया, इसको वापस ले आओ, हमारा ये हो गया। संसार में हर तरफ यही मचा हुआ है। तो इससे बचने के लिए सबसे पहले तो आपको ध्यान लगाना चाहिए, मेडिटेशन करनी चाहिए और जो आपके साथी हैं या पार्टनर हैं उनको भी मेडिटेशन के बारे में बताना चाहिए। और ये बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होता है मेंटली भी और फिज़िकली तौर पर भी। अगर मैं कोई मेडिटेशन प्रॉपर करे तो आप उसके चेहरे पे एक चमकता हुआ नूर या उसके चेहरे पे ग्लो आप देख सकते हैं। और रही बात vashikaran की, तो मैं आज आपको एक, मैं यहाँ पे बहुत ही अचूक प्रयोग दे रहा हूँ, इसको करिए, लेकिन ये किसी को पता ना चले। और ये प्रयोग बहुत असरदार है, इसको करके देखिएगा, बस किसी को पता ना चले या किसी भी तरह से इसमें कोई त्रुटि ना हो। और ब्रह्मचर्य का पालन आपको प्राय करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर बिना ब्रह्मचर्य के पालन के कोई प्रयोग किया जाएगा तो उसमें सफलता मिलना थोड़ा मुश्किल है। ब्रह्मचर्य का पालन इसलिए क्योंकि फिर हमारी जो वाइब्स होती हैं, यानी कि वाइब्रेशन, वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाती हैं और ये सारा खेल वाइब्रेशन का ही होता है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ ब्रह्मचर्य का पालन करना है। आप कुछ दिन पहले करके देख सकते हैं। वैसे प्रॉपर तरीका तो 90 डेज़ का होता है, यानी कि 90 दिन पहले से आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, लेकिन आप फिर भी आजमा लीजिए अगर आपके पास समय कम है तो। और कई बार ऐसा होता है कि बिना ब्रह्मचर्य के पालन के भी काम बन जाता है, क्योंकि मैंने बताया आपको कि ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस किस काम के लिए आप ये जो प्रयोग है करना चाह रहे हैं। कहीं आप अपना उल्लू सीधा तो नहीं करना चाह रहे, या फिर कहीं आप अपना ही कोई फ़ायदा तो नहीं ढूंढ रहे। जग में जो कल्याण हो सके, जन जन का कल्याण हो सके, उसके लिए हमेशा प्रयोग करना चाहिए। इससे आपकी जो एनर्जी है उसमें कभी कमी नहीं आएगी। अपने फ़ायदे के लिए अगर आप करेंगे तो नेगेटिविटी और ईगो आप में स्वतः ही आ जाएगा। चलिए बात करते हैं आज के टोटके की और इसको करना कैसे है। क्योंकि अभी इतनी गर्मी नहीं है कि सभी लोग ऊनी वस्त्र ना पहने, बहुत सारे लोग ऊनी कपड़े अभी भी पहनते हैं और अभी भी सर्दी है, तो इसको इस्तेमाल भी उन्हीं कपड़ों पे ही करना है। अब करना कैसे है वो ध्यान से सुनिए। इसको या तो लाल या सफ़ेद चंदन, केसर, कस्तूरी, सिंदूर, अगर तगर या गोरोचन, इन सब में से किसी भी चीज़ में से मतलब आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको करना यह है कि जो कमल का फूल होता है उसकी कलम बनाकर ये लिखना है। फिर या तो आप इसको मंगलवार को कर सकते हैं इस प्रयोग को, या फिर रविवार को कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, सिर्फ पूजा करनी है जैसे कि नॉर्मल इंसान करता है, और ग्यारह आहुतियाँ देनी है। और सिर्फ इसमें जो अमुकी लिखा हुआ है एक जगह पे, उसमें उस आदमी का या उस औरत का नाम ले सकते हैं। ये बहुत ही प्रचंड वशीकरण का एक यंत्र है जिसको कि बहुत गुप्त रखा जाता है। ये बताया नहीं जाता क्योंकि ये सीधा दिमाग और आ, उसके पूरे शरीर पर काबू कर देता है। मतलब कि अगर आप इसे प्रयोग करेंगे तो सामने वाला आपका दीवाना हो जाएगा और हर जगह आपके ही बारे में सोचेगा। इसको प्रयोग करिए और इसको गुप्त रखिए, किसी को भी इसके बारे में पता नहीं चलना चाहिए। अगर किसी को पता लग गया या किसी की और की नज़र पड़ गई आपके यंत्र बनाए हुए पे तो ये काम नहीं करेगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी ही वीडियो आपको देता रहूँ समय समय पर, और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी ही वीडियो और बना के लाऊँ, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है और नीचे कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं अपना सुझाव, या अगर आप चाहते हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, अगर मुझे आपका जो सुझाव है या टॉपिक अच्छा लगा तो मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और प्रभु को याद करिए, उसकी शरण में रहिए। अगर प्रभु की कृपा हो गई आपके ऊपर तो आपको इन तंत्र मंत्र की सहायता लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अपने इष्ट को मना के रखिए। याद रखिएगा, अगर आप भगवान का ध्यान करेंगे तो भगवान भी आपका ध्यान करेंगे। ॐ नमः शिवाय।